नमस्ते दोस्तों कैसे आप लोग? आज हम लेकर आए एक अहित्यासिक सफर विश्ण देवी की दर्शन का सफर। आई ये जानते है इस पवीत्र इस्थल का मतवता और यातर की पूरी जानकारी है। विश्ण देवी मंदिर जम्मोर कश्मन स्थित एक पवीत्र मंदिर है जहां माँ विश्ण देवी की उपासना होती है। ये मंदिर पाच अजार दोस्ता फिट की उचाई पर है त्रिकूटा परवुतों में। वैशन देवी मंदिर हिंदों के लिए एक मत्व पूर्ण तिरत इस्तल है। मा वैशन देवी मा दुर्गा के आवतार की रुप में जाने जाती है और यहां की यातरा अनन्त अश्रिवात और मुक्ष का साधन माना जाता है। वैशन देवी मंदिर दर्बार तक पोशने के लिए यातरा त्रिकोटा परवते से शुरू होती है। यातरी मंदिर तक पोशने के लिए पैदल या पालगी का साथ यातरा कर सकते हैं। मा वैशन देवी की मूर्ति को देखने के लिए यातरी या पवीतर गुफ़ा तक पोश हठी होती है यह टहर के दौरान सुरुक्षा पर भी काफी विशार रखना जरूरी है यह अच्छी तरह से टयार åtना चाहिए और हामेशा गुरूप में भूलना चाहिए यह लेकिन ध्यान रहें यह तोड़ा चैलेंजिंग हो सकती है तो आपको फिजिकली फिट रहना चाहिए यातरा की शुरुवात होती है पॉइंट कत्रा से जम्मो कुश्मीर में आपको या पोशने के लिए जम्मो की रेल्वे स्टेशल या एरपोर्ट तक पोशना होगा कत्रा को बस टैक्सी या ट्रेंज से पोश सकते हैं कत्रा से विश्मीर देवी तक का सफर आप कैसे कर सकते हैं उसके वारे में आपको में बताने जा रहा हो कत्रा से विष्णिय देवी की दरबार तक आपको पोशने के लिए यातर करना पड़ता है आपको कत्रा से बावन तक यातर करने के लिए दो तैरेके हैं एक तो आप पेदल सकते हो दुसरा पालकी की साथ यातरा के लिए आप एक दिन का प्लान बनाएं या फिर दो दिन का प्लान बनाएं इस इसाप से आप अकॉमडेशन बुक कर सकते हैं वश्चन देवी की यातरा के लिए बजट का द्यार रखना मतब बुड़ना है आपको travel accommodation और खाना पीना सब कुछ बजट में यहाँ पर आपको बिल सकता है अपने सफ़र का प्लान बनाने के लिए आपको पहले से रिसाइड करना होगा कि आप कितने दिन तक यातरा पर रहेंगे आपको दर्शन के लिए कितने वक्त चाहिए इस फर भी दयान विचार करना जरूरी है यातरा के दावरान सुरुखषा पर भी विचार करना मतब होना है आपको अपने सामान और हेल्थ के भी केर करने चाहिए यातरा के लिए कमपडेबल कपड़े पहिनने और सरी समय पर खाना पिनना ना वुड़े ति यूरिज आपको खर्षचन लगएगा 5000 से 10,000 तक तिन दिन के लिए एक्कमडेशन बुक करने के लिए 3000 से लेकर 4000 तक खर्षचन लग सकता है अगर आप आप भोजन करते हो तो कर्षचन लगबख पास्तों से लेकर 1000 तक आएगा 3 दिन के लिए आप किस तरके से ओटल बुक करते हो आप और किस तरके साब खर्षचा करते हो लेकिन से प्लाइनिंग और बजट बनाकर आप से यातरा का अनंद उटा सकते है वेशन देवी यातरा एक पवित्रा अनुव है जो हर विक्ति को अपनी मनो कामना की पूर्ती का मौका देता है मा वेशन देवी की क्रिपा से आपका सफर सफलो और आप अपने मनो कामना को पूरा करने के लिए मौका पाए मैं उम्मिद करता हूँ आपको ये वीडियो पसन आया होगा और ये आपके निये मन भावन अनवा होगा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना बोले तकि आप हमारे अगले यतरा पर भी आमारे साथ चले माता विश्णे देवी की कृपा आप पर सदारा है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया जै माता दी, थैंक्स पर वॉचिंग, बाई बाई, टेक्के